Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput. Welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे Special Effects of Weathering के बारे में। Special Effects of Weathering क्यों पढ़ना है और स्पेशल इफेक्ट्स आखिर है क्या? तो स्पेशल इफेक्ट्स में हमारे पास है Exfoliation. Exfoliation क्या होता है सर, वो यहां पे मैं समझाऊंगा। अभी आप मेरी बात सुनो पहले अच्छे से। हमने Weathering पढ़ा, Weathering प्रोसेस को पढ़ा, कैसे एक इंपॉर्टेंट इंटरनेशनल प्रोसेस होती है Weathering, Weathering के पीछे कौन कौन से फैक्टर्स काम करते हैं, Weathering कैसी होती है, तो आपने देखा हाँ सर केमिकल Weathering होती है, फिजिकल Weathering होती है, बायोलॉजिकल एक्टिविटीज के कारण भी Weathering होती है। इतना हम पढ़ चुके हैं, समझ चुके हैं। Now what we are going to study, अब आगे क्या है कहानी, आगे की कहानी समझो। देखो Exfoliation जो है ना, आपकी बुक में बड़े सुंदर तरीके से लिखा है और वो अच्छा लिखा है। Exfoliation रिजल्ट है किसका? Weathering का। ठीक है, आप नहीं पढ़ोगे फेल हो जाओगे, तो नहीं पढ़ना प्रोसेस थी, फेल होना रिजल्ट था। ठीक है, तो उसी तरह से जो Weathering प्रोसेस होती पूरी, क्या होता है Weathering के कारण, जैसे आपने देखा है कि जो अलग अलग एलिमेंट्स होते हैं क्लाइमेट के, वेदर के, जब वो क्या करते हैं, जब वो ओवरलाइंग सरफेस के ऊपर एक्ट करते हैं तो उससे आपको चेंज देखने को मिलता है। और जो चेंज देखने को मिलता है तो उन चेंज में एक चेंज होता है Exfoliation. क्लियर हुआ ना? अब Exfoliation क्या है सर, ये बता दो, बस सब्र का बांध टूटे जा रहा है। Exfoliation को आप ऐसे समझ लो, इसे हम ऑनियन Weathering भी कहते हैं। ठीक है, अनियन Weathering, ऑनियन Weathering जो कहना है, तो ऑनियन Weathering भी कहते हैं। जो प्याज होता है ना, एक प्याज को देखा आपने, अलग अलग लेयर रहती है, एक लेयर निकालो, दूसरी लेयर निकालो, तीसरी लेयर निकालो, तो उसी तरह से आप देखते हो कि सरफेस के ऊपर भी ऐसी लेयर्स जो रहती है, वो लेयर्स जब निकलने लगती है, ठीक है, तो वो प्रोसेस को हम Exfoliation कहते हैं। ठीक है, Exfoliation मतलब फॉलिएशन जैसे फॉइल कवर है और Exfoliation में मतलब क्या होता है, फॉइल कवर हट गया, तो वो Exfoliation कहलाता है। तो flaking off of more or less curved sheets of shells from over rocks और bedrock results in smooth and rounded surface. तो Exfoliation एक प्रोसेस होता है जिसमें आप क्या कर रहे हैं कि मोर और लेस राउंडेड, जरूरी नहीं कि हमेशा राउंडेड ही हो, कभी कभी प्लेन भी होती है। तो ऐसी प्लेन्स, प्लेन जो रॉक शीट रहती है, वो जो रॉक शीट जब फ्लैक ऑफ हो जाती है, मतलब वो जो पीसेस रहते हैं वो निकल जाते हैं। जैसे आपने देखा है, मान लो कि एक मिठाई का डब्बा है समझो ऐसे, ठीक, तो मिठाई के डब्बे में क्या है, एक मिठाई, दो मिठाई, तीन मिठाई, लेयर के ऊपर लेयर जमी रहती है, तो ऊपर क्या आपने बीच में से दो तीन पीसेस उठा लिए, ठीक है, तो डब्बे में आपको कहीं कहीं पे गड्ढे दिखेंगे कि हाँ यहाँ से उठ गए, कहीं पे से उठा, आ, मतलब एक पीस और निकाल लिया तो फिर आपको ऐसे दिखेगा कि हाँ यहाँ पे भी क्या है, यहाँ यहाँ का जो पीस था वो निकल गया। तो वैसे ही जैसे अगर आप देखोगे लड्डू है, अब लड्डू पे मान लो लेयर्स हैं, वो एक लेयर निकल गई, ठीक है, कहीं पे दूसरी लेयर है। आपने कहीं कभी कभी घूमने जाते हैं, जब हम खास करके जैसे कहा है वेस्टर्न घाट वगैरह वगैरह उधर वाले रीजन में जाते हैं, ठीक है, तो वहां जब देखोगे आप तो इस तरह से क्या है, आपको अलग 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 क्या होता है, अलग अलग जो रॉक स्ट्रक्चर होते हैं उसके ऊपर से ऐसा लगेगा कि जैसे किसी ने यहाँ से एक रॉक पीस को निकाल दिया होगा, ठीक है। अब वो किसने निकाला, कैसे निकला, वो सारा समझाऊँगा। बाकी वो जो स्ट्रक्चर आपको देखने को मिलता है उसे Exfoliation कहा जाता है, ठीक है ना। Exfoliation is the result of weathering, ठीक, it is the special effects of weathering. Clear हुआ? अब Exfoliation होता क्यों है सर, ये समझा दो। कॉजेस, तो जैसे आपने जो फिजिकल Weathering Processes पढ़ी थी ना, तो फिजिकल Weathering प्रोसेस में क्या होता है, टेम्परेचर वगैरह, टेम्परेचर के साथ साथ में जैसे जो बहुत सारे अप्लाइड फोर्सेस, ग्रेविटेशनल फोर्स हो गया, ठीक है, वाटर का एक इंपॉर्टेंट रोल होता है, एक्सपेंशन फोर्सेस जो होती है, तो वो जब काम करते हैं, अभी सब पिछले वीडियो में पढ़ के आए हम, तो वो जब काम करते हैं तब Exfoliation होता है। और बहुत प्रिसाइजली अगर आपको बता दूँ, सीधा क्लियर कट, बुक पे अभी ध्यान मत देना, बहुत प्रिसाइजली सीधा क्लियर कट बता दूँ तो प्रेशर और टेम्परेचर दो चीज ऐसी है जो Exfoliation मतलब Exfoliation के लिए रिस्पॉन्सिबल है। प्रेशर और टेम्परेचर कैसे Exfoliation के लिए रिस्पॉन्सिबल है वो समझो। देखो तो exfoliation can occur due to expansion and contraction induced by temperature change. जब टेम्परेचर चेंज होता है, टेम्परेचर बढ़ा घटा, अब मैंने आपको क्या बताया, जब टेम्परेचर बढ़ता है तो सॉइल जो है, रॉक जो है वो एक्सपेंड करती है, अब टेम्परेचर घटा तो कॉन्ट्रैक्ट करती है, expansion contraction, expansion contraction, expansion contraction. इससे क्या होगा, इससे यह होगा कि जो रॉक का एक नेचुरल स्ट्रक्चर था ना, उसमें आप देखोगे उसमें वो दो तरह से उसकी जो बैंडविड्थ रहेगी वो दो तरह से वेरी होते रहेगी, एक्सपेंशन कॉन्ट्रैक्शन। तो जो ऊपर की लेयर है ना, समझो ऐसे कि मान लो क्या आपने एक कैंप बनाया एक, ठीक है, एक कैंप बनाया, एक कैंप उसके अंदर है, एक कैंप उसके अंदर है। अब आप क्या कर रहे हो, आप अंदर यहाँ बैठे हो, आप कूदते हो तो झटका ऊपर वाली लेयर में भी लगेगा सबसे, ठीक है, आप वापस नीचे बैठते हो, आप कूदते हो बैठते हो, कूदते हो बैठते हो। तो सबसे पहले अगर वो यहाँ से मतलब कह लो कि जमीन में से अगर वो कैंप उखड़ेगा तो पहले कौन सी लेयर उखड़ेगी, कैंप की बाहर वाली लेयर उखड़ेगी, समझ रहे हो ना क्यों? क्योंकि टेम्परेचर के कारण क्या हो रहा है, एक्सपेंशन कॉन्ट्रैक्शन। तो एक्सपेंशन कॉन्ट्रैक्शन से जो आपका सबसे ऊपर वाला जो लेयर रहेगा वो सबसे पहले इंपैक्ट को फील करेगा। तो Exfoliation यही होता है कि due to the expansion and contraction induced by temperature changes जो वियर ऑफ हो जाता है, uh, कह सकते हैं कि टॉप लेयर का रॉक की, वो Exfoliation को जन्म देता है। Exfoliation uh, वाले स्ट्रक्चर्स आपको देखने को मिल जाएँगे। Clear? Exfoliation domes and tors result due to unloading and thermal and thermal expansion respectively. इसमें अनलोडिंग क्या है वो समझा देता हूँ, इसमें कंफ्यूजन रहता है बच्चों को, क्लियर कर देता हूँ। टॉर्स क्या है, तो जैसे आप देखोगे ये Exfoliation डोम्स रहते हैं, इस तरह के गोल गोल लड्डू टाइप से रहते हैं जिनके ऊपर ऊपर की क्या रॉक्स निकल जाती है। टॉर्स एक तरह से आपने देखा होगा ना, ऐसे जो स्ट्रक्चर खड़े रहते हैं, एक पत्थर है उसके ऊपर एक पत्थर है, उसके ऊपर एक पत्थर है, ठीक। तो अब ये जो है ये इस तरह से पत्थर यही रहेगा, बाकी सब चले गया, बाकी पूरा चले गया। एक मोनोलिथ आपको देखने को मिल रहा है ऐसा, ऐसे समझ लो एक ऐसा कुछ मोनोलिथ पत्थर टाइप से देखने को मिल रहा है, बाकी ये रॉक जो है नॉर्मल है। तो ये ऐसा क्यों देखने को मिलते हैं, ऐसे स्ट्रक्चर या Exfoliation क्यों देखने को मिलते हैं? Due to the unloading, due to the unloading and थर्मल एक्सपेंशन। अनलोडिंग क्या है समझना, देखो अच्छी चीज है समझने वाली कंसेप्ट वाली, इसलिए बता रहा हूं मैं। यहां पे क्या होता है, आपने जो फिजिकल कह सकते हैं फिजिकल Weathering चेंजेस जो थे उसमें समझा था चीजों को कि हाँ टेम्परेचर जो है तो वो क्या करता है, टेम्परेचर, ग्रेविटेशनल फोर्स, ये सारी चीजें एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है अर्थ सरफेस को शेप देने में। वही चीज यहां पे हो रही है। अनलोडिंग में क्या होता है कि ये एक रॉक है मान लो, अब इस रॉक के ऊपर जब क्या होता है, इस रॉक के ऊपर मान लो आ, किसी तरह का कोई आ, मान लो ग्रेविटेशनल पुल जो है काम कर रहा है, इस रॉक के ऊपर ग्रेविटेशनल पुल ही काम कर रहा है। अब उसके चलते क्या होगा, ग्रेविटेशनल पुल काम कर रहा है तो रॉक के ऊपर के जो दूसरे सेडिमेंट्स थे वो वो क्या हो जाते हैं, वेदर्ड हो जाते हैं, वो उड़ के चले गए इधर उधर, ठीक है, पानी के साथ बह के चले गए। तो अब क्या हो रहा है कि पहले वो जो दूसरे सेडिमेंट्स डिपॉजिटेड थे इसके ऊपर, वो दूसरे सेडिमेंट्स ने क्या करके रखा था, प्रेशर बना के रखा था। अब वो दूसरे सेडिमेंट्स चले गए मान लो, ठीक है, एक प्रोसेस ये हो गई, दूसरे सेडिमेंट्स चले गए। अब दूसरे सेडिमेंट्स चले गए तो अब क्या होगा कि नीचे से काउंटर प्रेशर आएगा। अब ये नीचे से काउंटर प्रेशर कैसे आया सर समझ नहीं आ रहा है, ठीक, चलो सिंपल रखते हैं। सिंपल कैसे रखते हैं कि मान लो एक तरह से जैसे मान लो एक स्प्रिंग है, ठीक है, ये अच्छा एग्जांपल है। एक स्प्रिंग है, स्प्रिंग के ऊपर आपने हाथ लगा के रखा है, हाथ लगा के रखा है तो अब क्या होता है, हाथ लगा के रखा है तो जब तक ऊपर के प्रेशर था वो सेडिमेंट्स ऊपर जब जमे हुए थे तो सेडिमेंट्स के ऊपर जमे रहने से क्या होता है कि नीचे का प्रेशर नीचे ही दबा हुआ है स्प्रिंग का, ठीक है। अब मान लो आपने हाथ हटा लिया तो स्प्रिंग नीचे से जंप मारेगी, ठीक है। तो उसी तरह से एक तो क्या था कि सेडिमेंट्स डिपॉजिटेड थे जब तक एक प्रेशर काम कर रहा था, सेडिमेंट्स जब हट गए यहां से तो उसके बाद क्या होगा कि आप देखोगे एक अनलोडिंग प्रेशर आएगा नीचे से, ठीक है, अनलोडिंग प्रेशर आएगा, वो जो स्प्रिंग जंप करती है ना, जैसे ऊपर से मेरा हाथ का, मेरा हाथ में जो प्रेशर को रोक के रखा था तो अब हाथ हटाया तो नीचे से प्रेशर जो जनरेट होता है वो अनलोडिंग कहलाता है वो प्रोसेस। तो अनलोडिंग प्रोसेस में होता क्या है कि जब वो प्रेशर नीचे से आता है ना तो रॉक की जो ऊपर वाली लेयर है, अब मान लो सेडिमेंट तो चलेगा, रॉक की जो ऊपर वाली लेयर थी, जैसे ये रॉक की ऊपर वाली लेयर सर कहां गई, तो ये रॉक के ऊपर वाली लेयर अनलोडिंग के कारण जब नीचे से रॉक के अंदर से प्रेशर आया due to the removal of deposition, तो वो ऊपर वाली जो लेयर रहेगी वो क्या होगी, वो जो फ्लैक्स है वो टूट के गिर जाएंगे, ठीक है। वही चीज यहां पे होती है। तो exfoliation domes and tors result due to unloading and thermal expansion. जो मैंने बताया थर्मल एक्सपेंशन में क्या है, टेम्परेचर चेंजेस के कारण आपको क्या देखने को मिलता है कि रॉक एक्सपेंड होती है, कॉन्ट्रैक्ट होती है, और उस कारण से जो ऊपर वाली लेयर है तो उस ऊपर वाली लेयर में आपको क्या देखने को मिलता है कि हाँ क्रैक्स आएंगे, क्रैक्स आने के बाद में टूटेंगी, इस तरह से फ्लैक ऑफ हो जाएगी वो, ठीक है, पूरे एक एक करके चकतियां निकल जाएगी उसकी, ठीक। ये प्रोसेस जो होती है, मतलब ये जो पूरा आ, आ, कह सकते हैं अनलोडिंग के कारण, टेम्परेचर चेंजेस के कारण जो आपको स्ट्रक्चर बने हुए दिखते हैं वो Exfoliation होता है, ठीक है, वो स्ट्रक्चर Exfoliation से बना हुआ स्ट्रक्चर रहता है। क्लियर हुआ? तो ये स्पेशल इफेक्ट था। अब आप बोलोगे सर Weathering ने तो बहुत तोड़, मतलब कितनी तोड़ा ताड़ी करी, सब कुछ डिसइंटीग्रेट हो गया, टुकड़े हो गए चीजों के, Weathering खराब है। नहीं, Weathering खराब नहीं है। अब नेचर में जो भी प्रोसेसेस होती है उनकी अपनी सिग्निफिकेंस रहती है।
क्या सिग्निफिकेंस है Weathering की, ये हम आपको नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे। तो Weathering समझ में आ रहा है ना, Weathering आपने देख लिया, Weathering का स्पेशल इफेक्ट Exfoliation मैंने आपको बता दिया। अब नेक्स्ट वीडियो में हम क्या पढ़ेंगे, अब नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे कि सिग्निफिकेंस क्या है, इंपॉर्टेंस क्या है, पॉजिटिव पॉइंट क्या है Weathering का, Weathering के फायदे क्या है, एडवांटेज क्या है, ऐसा डायरेक्ट क्वेश्चन आ जाएगा आपको। क्लियर है? तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इंपॉर्टेंट चीज, Magnet Brains पर क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक इसी तरह से सभी सब्जेक्ट्स, चैप्टर्स, टॉपिक, सब टॉपिक, सब कुछ सिस्टमैटिक वे में वीडियो लेक्चर्स के फॉर्मेट में अवेलेबल है, जिन्हें आप बहुत आसानी से देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं, घर बैठे अपना सिलेबस कंप्लीट कर सकते हैं। अपने जूनियर्स और सीनियर्स को जरूर बताइए Magnet Brains के बारे में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.